अच्छा में आपका दौस ताइटस है? अबे जीतू, मेरा शर्ट मुझे वापस कर, दो हफ़ते हो गए है क्या है रह जी तू लाई में भी बेज्टि Cheng किया तूछ जा हुज रुक्र रुक मेरे प्रिय सतीयों कल्यानी इंस्स एक् भाव से जाने-माने आअग से खेलनेवालि 피부 Г Подופi का निर्वहन करने वाली हमारे अपनी उनिवेस्टी की चेयर परसन कुमारी आर्ती वर्माजी का हम लोग यहां मंदर के बाहर इंतजार कर रहे हमें लोगों को सच्चाई से रूबुरू कराना है इस मंदिर के पीछे से जो रास्ता जाता है वहां से हमारे हिरोईन यहां मंद मैं यह सब नहीं मानती हूं मेरे पिताजी का मानना है उस बलीदान के प्राइशित के लिए तुम्हें मंदर आना होगा इसलिए मैं भी उनकी बात रखने के लिए उनकी साथ मंदर चली आई मुझे लगा ऐसा करने से होने थोड़ा अच्छा लगेगा और इन लोगों को ल किल के मेरा मजा कुड़ा रहे नो शी किष्णपूरम के कल के होने वाले डॉक्टर हो तुम सब लेकिन अभी तक बच्पना नहीं किया है यह सब तो मजा के लिए कर रहे थे अंकल वैसे आर्थी तो हमारे लिए नेता ही है आज आज आओ घर चलते हैं ब्रेक्फस्ट कर के अरे ने मुझे जाना है आपके यां भिंडी और वेंगन की सब्दी बनी होगी और सुबह सुबह कम से कम मुझे पराठे और अंडे की सब्सी चाहिए यह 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 वैसे भी तुमको बुला कोन रहा है चलते चलते हैं चलते हम लोग बहुत साल बीच चुकिया ना पिताजे मा या मा को गुजरे हुए हाँ 21 साल गुजर गया बेटी चलकर कुछ खाना खालो कॉलेज जाने का टाइम हो गया जाओ बेटी तुम आप कुछ नहीं खाएंगे इसे खिला दो मैं आता हूँ ठीक है आओ मुझसे एक साल छोटी थी माया इकिस साल पहले जो हादसा हुआ था मैं उसे अब भी भूल नहीं पाए हूँ जब तू कोख में थी तब मैं भी उन लोगों के साथ हॉस्पिटल गे थी डॉक्टर ने पहले बता दिया था कि उसे फीट आ सकता है और उसे अबोशन करा देना चाहिए लेकिन माया ने मन्जूरी नहीं दी अगर मन्जूरी दी होती तो आज मैं इस दुनिया में नहीं होती नुमा यह सब नसीब की बात है तुम्हें जन्म देने के बाद तुम्हारी शकल देखे बेना ही वो हमें छोड़ की चले गए तुम खाना खाओ अरे राम्या तुम आओ बैठो हैपी बर्दे आर्थी हैपी बर्दे जैसा कुछ नहीं राम्या आज मेरी मा की पुन्यतिती है ओ मैं तो भूली गई थी सुरी वो सब छोड़ो कुछ खाना तुमने नहीं घर पर बन रहा है वैसे भी मुझे आंटी के हाथ का खाना बहुत पसंद है सुन्दरी एक लेट नाश्ता और लाना इडली में इतनी चटनी कोई डालता है क्या हो क्या है ना हमारे परिवार में इसी तरह से खाते हैं आप क्या कर रहे हैं थोड़ा दिरी खाये ना अटक गया ना गले में ओ ये इतना सारा खाना कैसे खा सकते हैं सुभे दो इन्होंने बास ही खाना खाया था फिर नारियल खाया और अब ये मेरे खाने पर नजर मत लगाओ देखो सुंदरी जो पेट भर के खाता ना उसकी तारीफ करना सीखो पहले वैसे भी ऐसा शेहरा जहां एक डली बड़ी मुश्किल सी मिलती तो उसकी हिज़त करनी चाहिए ना हाँ हाँ पता है मुझे दोपेर में थाली भर के चावल खाएं भूत की क्या मजाएं उंगलियों को भी नहीं छोड़ा इनोंने देखो तो कितने शान से ड़कार दे रहे हैं इनका पेट तो कभी नहीं भरेगा भुक कड़ कहीं के लगता हैं कुछ करना पड़े जाए तुम जैसे लोगों को डॉक्टर की पढ़ाई करने के लिखते का आ आत्मा की बात करता है तो मुझे कुछ-कुछ होने लगता है तो मेरी बात समझ क्यों नहीं रहा है यह सब पागलपन है यह सब बढ़ाई करने आये हैं क्या सही से बैठ सकते नहीं और डॉक्टर बनेंगे ऐसा क्या हुआ अब सुबह सुबह अपनी काहनी शुरू कर दी ए साथ मा के बहाने तुम कुछ पैसे कमा सकते हो अरे पैसे कमाने के एडियास तू देगा क्या मुझे मैं क्या कोई आत्माओं का एजेंट हूं क्या तुम्त की बात सुनके तो मुझे ऐसा ही लगा अरे करो अरे मेरे वैद्यों चुक्चा बैट जाओ मेरा ध्यान भटकना है वैद्य कहा वैद्य होगा तेरा बाप दॉक्टर बोलो डॉक्तर अटल बिहारी औराओं से ब्रेक मारनी चाहिए थी नू तुझे ड्राइवर किस ने बनाया बे पुरे कॉलेज में दोड़ा कर मारूंगा संसकारी नहीं है और संसकार की बाते करता है उसी का बेटा एले तुझे संसकार क्या होता अभी दिखाता हूं तुझे सुभा सुभा गिरे क्यों हो अगर इस तरह के पागल लोगों को ड्राइवर बना दिया जाएगा तो गिरना ही होगा ना अच्छा ताइटिस सुनो मु जा रहा हूं यहां से और इस बरे मुझे बाद मुता हूं यहां बैठता हूं वैसे मुझे यहां बैठना पसंद है पता है मुझे लगा ही था बोलो क्या बोलना है तुम्हें क्या बोलना था अभी तो तुम कह रही थी कि तुम्हें कुछ बोलना है मुझे कुछ बोलना न यह क्या फाल तो गिरिये बे पॉले जा गिया इसलिए ब्रेक मारा कॉले जा गिया और वैद्य नहीं बोलना टॉक्तर बोल संजा क्या मैंनुफैक्ट्रिंग डिफेक्ट है ब्रेक के बारे में बोल रहा था वैसे तुम्हारे उपर साडी बहुत अच्छी लगती है क्यों मरे हुए आदमी से कोई बात कर सकता है अरे मैं जूट नहीं बोल रहा हूं मैंने ठीक से सुना भी मैं सच कहूं तो मैं वहां अपने मामा के साथ गया था जब हम वहां पहुंचे तो वहां पर एक स्वामी जी दिखाई दिये स्वामी जी मुझे कमरे में ले गए और उन्ह जी ने पीछे से आवाज दी कसम से हां तु फेक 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 मेला प्रेकता हो यह सबसे बड़ा है यह कोई बीबात नहीं मानते हो तुम लोग अरे जी तुम क्या बोल रहे हो यार सच कह रहा हूं आर्थी कहो तो साबित कर दूं वैसे भी तुम यहां की चेर परसन हो ट अब फेकु चांद आजकल तु कुछ जादा ही फेकने लगा है अरे जो भी हो अब तो मैं टेस्स के लिए तयार हूं ना प्रूव करके ही मानूंगा अपनी बात समझा अरे जी तु यह सब एक सेट अप है जो हमारे बार में नहीं जानते वो इस तरीके से हमारे बार में ज सुन लूंगी अगर ऐसा है तो मैं भी रेडी हूं मैं तो अपने नाना से बात करूंगा उन्होंनों बहुत सारा पैसा चुपागे अगर वो मिल गया ना आधा तुझे दूंगा अरे वा ऐसा है तो चलो उनसे बात करते हैं हां लेल ना आ जाओ यही है वो जगा जिसके ब सब्सक्राइब करते हैं तो सिर्फ नहीं की चलती है बहुत सालों पहले उन्हों ने यह आश्रम शुरू किया था हम बस घूमते घामते यहां आगे थे आओ चलो सीधा जाना है ना सीधा सीधा जाओ जाओ हुआ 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 हो अच्छा ही है आपने बड़े पापा से मिल है तुमारे ताउ जी यहां है अरे नहीं नहीं मुझे मिरे ताउ जी की आत्मा से बात करना है तो उनकी आत्मा क्करती होगी है जिन अहीं चिनमैं सुमीं चुम Рजांदर पर यह कां हो मैं बती जा थिक है तो इस छूम में आपको फौन किया था तो आपने इस शाम को मिलने को बुला बाजान दिन में हजारों लोग पून करते पर दो कोaranशल मिल की है इसका मामा ही स अश्रम का इंजीुनियर है इसलिए मैं है इसे मना भी नहीं कर सकता अब सब देखो देवी से मिलने की कोई गारंटी नहीं है दरसल स्वामी जी यहां पर आत्मा को बुलाकर उस से बात करवाते हैं न उसी सिल्सले में हम यहां आये हुए हैं यह रिष्चेदारों की आत्मा से बात करना चाहते हैं बस यहीं बात है यह तो मैं करनी है स्वामेजी नेरी बात हो जाती तो बड़ी क्रिपा होती ही है तो आता हूं फिर टेस्ट करके सुन मजाग समझने की भूल मत करना होशियार रहना इससे पहले जो आया था ना वो हॉस्पीटल में पढ़ा है पागल हो गया अरे शुप शुप पूल और मूर्ति की यहां पर पूजा करते हैं खड़े होने का अंदाज देख रहे हो कोई पूजा करने की जगा है क्या कुछ भी हो लेकिन पावर बहुत जादा है एक तीर दो निशाने जैसा लेकिन इस भगवान का नाम क्या है यम गंट भारगव यम गंट भारगव यह कौन से यहां पर ऐसा कुछ नहीं है ताव जी नहीं आए ओ तो यह बात है मैं जानता था कि तु जो बता रहा है वो जूट यह नहीं बोला ऐसे कैसे नहीं आयोंगे देखो जब इसके पापा जिन्दा थे तब इसने उनको पत्थर से मारा था तैसी आवला से मिलने के लिए कोई यहां हर आत्मा आजाए यह आवशक नहीं है तो आरती इस वर तुम जाओ देखते हैं यह सचेया जूट है जा तुम आज़ो बेटी जैह हमाँ कि दरों मत बेटी आज़ों बैठो यहां तर अब अपने दोनों हाथ इस ग्रंथ पर रखो फिर अपनी मा को याद करने का प्रयास करो इससे पहले आखें बंद करो मैं बाहर जाता हूँ बेटी बंद करो मा ऑट प्रों बंद कर दो करे दो करने की जा मा प मोड़ती आखें भया जा झाल मंमा। ही जन्म देने के बाद तुम्हें कोध में बहुत खोशी हो लीा है, तुम्हें जन्म देनomnia के बाद Thu तुम्हें कोध में भी नहीं लेपाई थी, तोरन्ति इस दोनिया को छोड़?」 आप मेरी मा नहीं हु ना? तुम्हें विश्वास नहीं हो रहा है ना, जब तुम्हारा जन्मा मेरी मौथ हो गई थी मैंने नवरतनों से जड़ा हुआ एक गंगन, तुम्हारे पिताची को दिया था उन्होंने वो जेवर के बकसे में रखा होगा तुम जाकर देखना, तुम्हें तुम्हारी माँ की बात पर विश्वास हो जाएगा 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 एएगा ढई अपयों झालना को फिर बता मैं यार अजला अजला हो सकत कर दोर अला है मामा, सुनो, सुनो, क्या है? दक्षन दिशा के कमरे में माँ का कंगन था ना? ए भगवान, तुने मुझसे पूछे बगेर उस कमरे को खोल दिया, उस कमरे को खोलने की किसी को अजास्त नहीं है. खोल दिया तो क्या हुआ? होगा तो कुछ नहीं, लेकिन फिर भी उस कमरे को कोई खोलता नहीं है. इस परिवार के सबसे बड़े बेटी का नाम था देविंद्र, जो बहुत बड़े चित्रकार थे. उनके कुछ पुरानी चित्र और कुछ पुरानी चीज़े अभी उस रूम में रखे हुए हैं. वो सब मैंने देखा, लेकिन मुझे बताओ, उस पेटी में जो कंगन था वो कहा है? उस कंगन के बारे में तुम्हें कैसे पता चला, उन्होंने बताया? कहा है, बतादो ना मातू. उन्होंने वो कंगन भद्रकाली के मंदिर में रखे थे. तुम्हारी माने तुम्हारे लिए वो कंगन बनमाई थे. लेकिन माया के मौद के बाद से वो कंगन मंदिर में ही रखे हैं. वो छोड़ो बेटा, तुम आओ, मैं तुम्हारे लिए कॉफी बना कर लाती हूँ, चलो आजा, मा में अभी आती हूँ वोड़ो आजा, मा में अभी आती हूँ कि अभी आती हूँ कि अभी आती हूँ वोड़ो आती हूँ कि अभी आती ह हूँ कि अभी आती हूँ कर दो कर दो फिल्ट स allies मौनुड़ान मिलगे कि 모양 को की मैं तो यहर्म दे जारिएं मैने पुटनी क सब्सक्राइब यहर्म मेर्म मुत आज Balt Five कि इस लड़की इस है çुम्हादा कि लड़ किशा पर भूला दर्वाज़ ठीक से लॉक करते हैं ठीक एंड हटो तुम अधर रात में है यहां रूपना ठीक नहीं है चलते हैं चलते हैं चलो भी कि एक वक्त था जब यह रोस पूजा पाथ होते थे तुम बिलकुल अपने पिताजी के तरह हूं उन्हें किसी की बेपात पर विश्वास नहीं होता था, लेकिन उनकी सोच बदलने लगी है, और पुजारी जी का कहना मानते हैं, साल में एक बार पूजा होती है, तब तक दरवाजा बन रहता है, पूजा से पहले दरवाजा नहीं खोलते, ये बात तुम्हें नहीं पता क्या आरती? अरे आजकल के नोजवानु को आस्था के बारे में पता ही क्या होता है? अ बारे में पता है? कौन है? कौन है कि अचिन अचिन गली है कि अचिन कि अचिन ऐते सही यहुत करते से विए मनें पुक्ना सब्सक्राइडकता जैसे बौॉ कुछ नहीं हंटी अरे बात क्या है हां बताओ तुसे ही मैंने तुमसे कहा था ना कि मझे तुमसे एक बहुत जरूरी बात करनी है इसलिए तुम्हारे साथ आया हूं बताओ ना क्या बात है अरे मैंने कल फोन पर तुम्हें कुछ बताया था ना बूल के तुम ओ उस बारे में में बोल रही हो क्या अर्थी तुम अभी भी वो नहीं भूली ये सब तुम्हारे मन का ब्रहम है और मैंने तुम्हें इसके पीछे का लॉजिक भी बताया था फिर भी कल रात को में बहुत डर गई थी अब आई रास्ते पर तुम तो बहुत बहुत बहादुरो अब कहां गई करोगी तो हमें बहस हो जाएगी मुझे तो ऐसा लगता है तुम इस तरह के महौल में होना कि तुम्हें वो सोचने पर मजबूर कर रहा है मुझे मजबूर कर रहा है बात वो नहीं है तुम ऐसे महौल में पली बढ़ी हो कि ये सब तुम्हारे साथ होना लाजमी है तुमने कि अभी डिस्पेंसरी टेस्ट बुक को पड़ाया क्या लिखा रहता है उसमें दियर स्टॉंग इन्विजिबल कनेक्षिन बिवेन कॉंसेशनेस एंड थार्ट क्रेटेड इन्हेलो तुम मुझे जादा मत सिखाऊ हां कल रात चो मेरे साथ हुआ था वो मैं तुमें सा बताया कि वात लगा रहा है जकड की सोंब और यह सब शादी के बाद यह सब करने के लिए शादी की क्या जरूरत है यह का तुमने नहीं मेरा मतलब यह है कि तुम्हे यहां वहां बटकने से अच्छा है तुम किसी बाबा से ताभी इस बहन लो उसके फोड़ा सा थोड़ा सा कुछ बोलने के जगे लाष्ट लाष्ट बोलकर मुझे कंफ्यूज मत कीजिए। मेरा वह मतलब नहीं था। इस कॉलेज में अच्छी अठीं लाश नहीं है और एम complicated यहीं तुम लोगों की कंपलेंद लिए इसकॉलेज में Anatomy लैब री औक पन करने चांगें। आप चुराया हूगा एक कोप्स ना मिलने की वज़े से क्या अपना कर रखिये बहुत उचल रहे थे अलग से एंट्री देंगे अपटर लगवाएंगे तुम लोगों ने दीवार पर क्या लिग कर रखा था कि इस तरफ से जाएंगे तो प्रिंसिबल की बाड़ी से अनाटम सेना नी हो सर लेकिन हमारी कॉलेज की सुविधाओं को बढ़ाना चाहिए सर अरे सुविधाय तो बढ़ेंगी उसके लिए तो सारा इंतिजाम कर रहे हैं आर्थी तुमने देखा नहीं इसलिए कहता हूं कि तुम लोगों के पास दिमाग नहीं सर यहां सर जो भी निकलते हैं तुमारे पास तो बहुत पैसे होंगे आ सर मैंने पैसे देखारी अडिमिशन खरीदा था सर वैसे आपने जहां से जहां से घरी खडीदी उस युणिवर्सिटी का नाम के अब जालिया बाग युणिवर्सिटी अरे सब तुम क्यू पूच यू पूच यह यह दिखने वा हाँ उन लोगो को बुला कर लिया उस समय तो बहुत बख्वास कर रहे थे हैं इस डेट बोड़ी को उपर शर्ट डाला होता तो अच्छा होता तो अच्छा होता तुम लोग उस तरफ खड़ी हो जाओ गोपी टेक दूल है यह जो जो अब अब आप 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 अज़ों को ब्लाइब में जाने के लिए का ता फिर वापस क्यों आ रहे हो बर्जी से आज़ाए तुन्हें दर्म चाला लगती है ग्या अंधर कुछ प्रॉब्लम है उसको काटो अरे वो तो उल्टा हमको काटने को आ रहा है सर जब आप जंदा डेट बाड़ी करहा है तभी मुझे डाउट हो रहा है लगता है उसे किसी ने बेहोशी का इंजेक्शन दिया ता या जैसा उस बाड़ी नहीं थी सर तो फिर अब वह ए इस सोड़ा मिलेगा क्या गला सुख रहा है है अब है अचा सुनो तुम्हें जो बाड़ी दी थी वो डेट बाड़ी थी या जिंदा बाड़ी थी बच्चों ने उसे चीरने की कोशिश की थी लेकिन वो तो उटकर चल रहा है अग इसी ने पुलिस को बुलाया है किस ने बोला तो बुलाने को सेर्ट तुनो यहां का इंचार्ज कोन है अब अनाटोमी लैब के इंचार्ज हूं लेकिन पूरे कॉलेज के इंचार्ज है ये प्रिंसिपल डॉक्टर दामूल, MBBS, MD, FRCS, DEM, Neuro और कॉनसे डिग्री थी और कॉ तुम दोनों मिलकर अगर इंस्पेक्टर बल्राम को उल्लू मनाने का सोच रहे होगे इंस्पेक्टर बल्राम, बाल रामन, ओहो बाल रामन है क्या वैसे यहां पर मंत्री मुथहिया का हभी को टेस्ट के लिए लाए है क्या, नहीं लाएं सर, हभी मतलब बच्चा, लड़क अच्छा, तुम हो बेटा, तुम्हारे पिताजी मंत्री मुथहिया जी ने मुझे फोन किया था, फोन आते ही मैं तुरंत आ गया, जी यहां एक क्लाश केस है सर, लाश नहीं केडावर, क्या, सर्वा केडावर जिन्दा हो गया, सर इनका कहना है कि अनाटोमी लैब में कोप अच्छे में है उनकी तहकीकात करू, करू क्या, सेंट मेरी चर्ष में से लाश लाने को तुमने अपने आदमियों को भेजा की नहीं, इसने मैंने, कब, तुम ही हो, कल्यानी इंस्टूट ऑफ मेडिकल सायंस की प्रेंसिपल ने वहां खुदाई करने के लिए वहां गंजे लाता हो, उस लाश को खोदने का काम अभी भी खत्म नहीं हुआ है, सच में वो बॉडी प्रॉपर पेपर के साथ लाई गई थी, सारे पेपर करेक्ट हैं, आप उससे क्यों पूछ रहे हो, मुझे क्या पता, तो मुझे पता लागाना होगा, उससे पहले बॉडी को देखन लेवरा है, लैप कहा है तुमारा में उपर है, लेका लहाओ इनको, आजाओ, जलो, तो में यहीं, ठीक हो, अच्छा यह वही जगह है ना, जहां सडी हुई लाश को रखा जाता है, ना, टोमी लैब, प्रिंसिपल सब पहले आप अंदर आजे, इस जगह के इंचार अजिय सरकाम ने मुझे वीर चक्र दिया है किस चीज के लिए किस चीज के लिए दिया है वो तुम्हें बाद में बताऊंगा अरे ये क्या बॉड़ी को ढख्या रखना चाहिए ना बहुत गंदी बद्बू आ रही है तुम लोग डरो मत मैं हूँ ना देखा इसी बेचारी लाज पर घूमने फिरने का इल्जाम ये लोग लगा रहे थे मानना पड़ेगा बॉड़ी की साब से पेट बहुत बड़ा है लगता है खाखा के इसकी मौत हो गई है देखो लड़को इसके बॉड़ी में कोई हल्चल नहीं है इसका मतलब मुझे सब तुरंट यहां चला आया समझे तुम लोग बहलाल दुबारा ऐसे फालतू केस में मुझे मत बुलाना मैं बहुत कड़क ऑफिसर हूँ समझे तुम लोग और सुनो अपने पिता जी को बोल दिना कि इंस्पेक्टर साब आये थे और चानविन करके चले गए गया है मैं निक चली गई कोई बात नहीं फ्लैच ओन करता हूं मोबाल में बहुत कुछ है करता हो हाँ अब तुरुख जा यह सब तीरी वज़े से वहां से पुलीस वाले को भूत के सामने भेजता है तू प्रिंसिपल नहीं है तू तो कसाई है कसाई तुझे छोड़ू का नहीं है तुम लोग जो सवाल पूछ रहे हो, उसका जवाब मेरे पास नहीं है, इसका जवाब देने के लिए देवी को खुद यहां आना पड़ेगा, पर आज उनसे नहीं मिल सकते, आप लोग कल आईएगा, आज देवी का मौनवरत है, हाँ, मौनवरत है, सिर्फ एक मिनट के लिए देखो, आज यह बिल्कुल संभव नहीं है, देवी ने आज बोलेंगी और नहीं किसी से मिलेंगी, किसी से नहीं बात करेंगी, बाण वरत क्या होता है, बताओ, क्या रहे, देश का प्रधान मंत्री भी आ जाए तो, देवी मूह नहीं खोलेंगी, आज रात पूजा होने क के बाद ही देवी बात करेंगी इस जन्म में भले ही देवी ब्रह्मचारी है लेकिन उस आत्मा लोक में देवी का एक पती भी है वो शैतान रूप में काम स्वरूप में यमगंड भैरव ही है शुक्रवार की राद जब तीसरा पहर शुरू होता है तो देवी भैरव की शेक करेंगी और उस समय उनकी भावनाय रतिकी तरह होंगी पूजा के बाद देवी पर भैरव आएंगे और उन्हें आशिरवात देंगे प्रतेक शुक्रवार को भैरव की आशिरवात से सौमनी देवी की शक्ति कई गुना बढ़ जाती है और अब आप लोग जाईए कल अब क्या करेंगे और तुम लोगों ने सुना ना कि वह स्वामी क्या बोल रहा था हर शुक्रवार को पूजा करके देवी शक्ति पराफ करती है सुनने लाए कहानी पर जब भी आश्रम में देवी क्या प्रति अब्सक्राइब अब सुनता था था ना मुझे लगता था कोई बुडी और था मुझे भी जब कभी भी देखो तुम लोग तीनो पस ये ही सोचते रहते आरे उनके बारे मैं एसी बाते मतल jarkin raising जाते हैं समझा क्या अरे नहीं तुम लोग मेरी इता से सुनों तुम लोग जैसा सोच रहों सौमेन कि अधिन आरी यह जाए पी यह कि जाए पीए क्या लादे गाड़ी मैं चलाता हूं बहुत लेट हो गया मैं पिताजी से क्या कोईगी इसके बारे में तुम जिन्ता करो अब तुम्हें विश्वास होने लगा है वो यह समझ जाएंगे विश्वास अरे कितना भी पूजा कर लेंगे लेकिन इन सारी बातों में साइंस होता है गोपी ने जो पैरनॉमल एक्टिविटी का यूट्यूब विडियो देखने के लिए कहा था वो मैंने देख भी लि कोई मार क्या है क्या है क्या हुआ है क्या हुआ यहां कुछ भी नहीं है क्या हुआ बताओ ना अरे कुछ गर्वड है क्या अरे कुछ नहीं है कुछ नहीं है कुछ नहीं है अरे जीतू तुम जा कर देखो ना श्री यहां but सुनी तर मुझ होगा हुभी। हुआ मुझे तो था हुभी। अरे यहां नहीं कोई बूत नहीं है यहां कोई बूत नहीं यह सब तेरा अरे यार कुछ भी नहीं है यहां चलते हैं चलाजा गाड़ी में चला तो और पुरिस के गड़ी कि अंच पता नहीं तो यहां ही आधिरात कृ थो अंद कर रहें दो है क्या जल रहा है इतनी रात कृ रास्ते क्या हो रहा है है अरे नत इत्री जी की तेवयत कैसी है, और यहां क्या कर रहे हो? हम जब आ रहे हो तुँ गाड़ी किसी चैशी से तकरागी हम ने लिटकर देकर हो अब कह अपल्र को अदर ए गा भी कोलेच नहीं हाँ तूत माइ पूलना तूहारे लाब में बॉडी चाहिए, इसलिए तुम्मने किसी को बॉड़ी को थिकाने पर लगा दिया है। में किसी से डरता नहीं हूं आधी रात कौ लड़की गूम रहा हो तुम्हारी को अनुग्ड निकलूछ यू निकलो विद Lily जाओ भाई जाओ अपने पास रखो और सुनो लड़की को पढ़े खोड़ दो और बीच में कहीमत रुखना तूंगे बहुत बहुत बारी बढ़ेगा जो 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 सारे केसे ही मिलते हैं तोड़ पानी गनेगा जुगाडी नहीं हो रहे जो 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 राद है तो क्या अरे यह सारी बाते मुझे पता नहीं चाहिए थी चुटकी वे सब कुछ चीक कर देता वैसे तुम मेरे तावीज का मजा को ड़ार थी जो ठीक बात नहीं है वैसे हमारे कॉलेज में एक ऐसा बंदा है जो इस तरह के तावीज बनाने वाले को जानता है अरे यसे तावीज क पैसा चाहिए होता है और साथ में हिम्मद भी चाहिए होती है अहां बस यहीं से मुड़ना है यहीं कहीं आसपास में होना चीए उसका घर जब मया की मौत उई थी तो मैं दादी नानी और नाना के साथ ही यहां है यह तो आप शगुन लगता है है चलो सब मिल के इसे हटा जी न हुआ देते हैं फाब धर देख वह स्तरफ से कोई अर्हा है इसा पूछता है यहां पर foreign कि असमों फिरफें तरिकमानी का घर काहां और बार उस तंद जर जब लेकाने का रास्ता ते इस दो पाइस ज == अगर इस रासते से जांग ए और गlor तो दो बनीट वे पोँंच उसको कई लोग धूडने आते हैं ना उनमें हरतरे की जातवाले होते हैं जैसा उसा बताया वैसे तो म लोग पहुच गया लगता है ये देखो सामने दर्वाजे पता चल रहा है कि यहां तंत्रमंत्र का काम होता है तो फेर इस दो जिसने बनायोगा उससे पूछन पड़ेग ये वो तिरुबनी है ना जिसने इसकी मा को कंगन चुपा के रखने को कहा था अरे वो कंगन का नहीं है वो मा भगवती कभिष्णा नहीं क्या आकाश गंगा उस तांत्र की पूजा की वज़े से भूद भाग गया था आपने उस चुडल को देखा था क्या अरे तुम पड़ेगा शायद तुम्हें डर लग रहा है कैसा डर वैसे मोहल तो है डर पैदा करने वाला मेरे खाल सब्सक्राइब क्या अरे पीछे आजो मैं हूना साथ में चलो बेकारी डर रहे हूँ नमस्ते महापूर प्रधान तिरुमानी जी से मिलने आये हैं वो यहां पर है क्या नई लगता है उसके आँख और कान काम नहीं कर रहे हैं और सदमे में हैं हम लोग मानिकपूर से यहां आये हैं यह हमारी उन्नी कृष्ण वर्मा जी की बेटी है आरती वर्मा और यह सब इसके दोस है और में भूला बर्मा अरिनी भूला नायर है हम तिरुमानी जी से मिल सकते हैं क्या उसे गुजरे हुए दस साल हो गए हैं, मैं तिरुमनी की पत्नी हूँ, उसकी अर्धांगनी का उसल्या अरे ये तांत्रिक की पत्नी है न, इनको भी जादू टोना तंत्रमंत राता ही होगा, इनसे पूछ कर देखते हैं न, दादी जी, आपको भूत पर इतने विश्वा से क्या, जो पागला करें, चलो निकलो भी आँसे, हमारा क्याम खत्म हो, अरे रुको रुको, क्या बात है जब माया गर्भवती थी, उसका पेट चीरकर जो बाहर आई थी, तुम वही हो न, मौत तुम्हारे पीछे खड़ी है, आने वाली अमावस्या की रात को ठीक ग्यारा बजे ये होकर ही रहेगा बुड़िया को मानना पड़ेगा, क्या बक रहा है तु, अरे वो, कुछ नहीं दादी जी, सुना मैने, कुछ नहीं, एक सेल्फी ले लू, बड़ाया सेल्फी, चल जा, निकल जा यहां से, शरीर और आत्मा, सब चले जाओ, चले जाओ, फिर नजर मत आना, चले जाओ यहा का, वो मुझे प्रेद का नाम लेके डराएगी, तु मैं डरू को जोड़ी, वो महापूरतांत्रिक की बीवी है, उसे कुछ को पता होगा, ऐसा कुछ अमा अवस्या की रात को होगा, ऐसा बोल रही है, वैसे मुझे कोई डर नहीं है, लेकिन अब भरुसा करू या नहीं, म क्या होगा, अखितना बड़ा हो गया है, जब भी तुमारे पिताजी को मिलता हो ना, तुमारे बारे में पूछता हूँ, सब ठीकठा के ना, तो सुनलिया ना, अपने, जुन्हें सुना ना, मेने क्या का, इसके पिताजी मंत्री है, फिर भी से जारा भी घमन नी ए, देख लेकिन तुम यहां क्यों आयो अरे बेटा कोई काम था तो मुझे बता दिया होता नहीं दरसाल हम लोग यहां पर तांत्रिक तिरूमनी से मिल लाए थे कौन उस जादू टोना वाले से तुम भी ना अरे उससे मरे तो दस साल हो गए वह उनकी बीवी से मिलके आ रहे है वो तो सब्सका भी कुछ पता नहीं है भगवान जाने कहा गई वैसे आप लोग इतने दूर से आयो ऐसे थोड़ी ना जाने दूंगा घर तो आना ही पड़ेगा घर तो पास में है चाय वगेरा पीके जाईएगा आप से बाद में मिलता है अच्छा अभी थोड़ा बीजी हूं हा मुझे क्या पता यार चलो फिर से चलते हैं अरे यह तो पूरा माहौली पदल गया सब खंडहर हो गया यह तो सब बदल गया है जैसे कोई जादू हुआ हो यह सब इसकी मजह से हुआ है तुम्हे तो विशौस नहीं हो रहा था ना आप बोलो कुछ हो रहा उसका इलजाम मच पर मठ डालों तुम लोग आपस में लड़ों मत यार वो कौन थी अंदर पता चलेगा अरे जार बोल वो नहीं रहा तो कैसे चलों यह जग हो पूरी तरह से बदल गया हो मत अरे हां तो सापों के बांबीया बन गहीं अब यह क्या पंद होती है अरे बागो बागो यह अरे जली भादा है अरे जल्दी भागो आट रिखलो ने जल्दी भादा है भादा था दसनो झाल सकता है, प्धूभार के जय हैं प्वार साभंग सけてог्ड़ा cu tes यो इसे ही ही हैं यह एक बार और ट्राइ करते हैं इतनी बार तुर ट्राइ किया है नहीं लगा, बहुत इंतजार करना पड़ा, जा अरतना और पूजा के समय, देवी किसी से नहीं मिलते, स्वामी जी मैंने आपसे कहा था, डरो मत, देवी ने तुम सबसे मिलने से मना नहीं किया, गोपी और आरती को बुला है, आच्छा, जा जा, अरे सुनना, मुझा एक डा प्रहम, डाउट क्लियर कर रहा था सुमी जी, बस डाउट, आजाओ, यहां बैट जो, देवी अभी आजाएंगा, उन्हे सब सच बता देना, बैटो, कुछ दिन पहले हम यहां आए थे, लेकिन उस दिन आपसे मुलाकात नहीं हुई, आरती ने अपनी मा की आत्मा से हां बात की थी, उसके बात से ही हमारी परिशानिया दिन बदिन बढ़ती ही जा रही है, आरती कह रही थी कल रात को भी उसे किसी ने डरहा था, आरती को पहले आत्मा और भूत पर विश्वास नहीं था ना, ऐसे कई लोग हैं जो विश्वा से ही बात की थी। लेकिन एक बात तैह है, इन दिनों जो तुम देख रही है और जो भी तुमधु घरा रहा वह तुम्हारी मां की आत्मा नहीं है। को सालों पहले, तुम्हारी बीराद्रि के लोगों ने किसी को मार प्रचन शक्ति को माया के शरीर से निकालने में वो तांत्रिक पूरी तरह सफल नहीं हुए थे इसलिए उस वक्त आर्थी को माया का पेड़ चीर कर बहार निकाला गया आर्थी को इस दुन्या में लाने का और कोई तरीका नहीं था उसके बाद तुमारे घर के जो भी लोग मारे गए और उन सब की अकाल मौत हुई थी उसकी वज़े यही आत्मा है उन्नी कृष्णन वर्मा ही किसमत से किसी तरह बच गए फिर वो प्रधान तांत्रिक शक्तिशाली मंत्रों से उस आत्मा को पकड़ पाए थे फिर उसे काली देवी के मंदिर में कैदी बना कर रखा गया था आकाश गंगा जब जिन्दा थी उस जमाने में माया गर्भवती होकर मर जाएगी लेकिन वो आरती को जन्न देखी ये तह था और विदी के हिसाब से यही उसे मुक्ष दिलाएगी और यही हुआ है और जैसे ही वो बाहर आएगी तबाही मचा देगी अलोग एक सुख ना मिलने की वज़े से उसकी आत्मा किसी की जान नहीं बक्षेगी ऐसा हमारे प्रधान तांत्रिक कई सालों पहले ही कह चुके थे हम लोग उस तांत्रिक के घर भी गय थे लेकिन वहाँ अजीब सी गटना गटी हमारे साथ तुम जिस प्रधान तांत्रिक की बात कर रहे हो मैं उन्हीं की बेटी हूँ देवी ची आप हमारी कोई सहायता कर सकती है क्या सहायता करने से मुझे बहुत खुशी होगी लेकिन तुम जैसा सोचरों वैसी पुजा यहां नहीं हो सकती दोश्टात्मा को शान्त करने की सुविदाएं यहां मौजूद नहीं है वो तरीके अलग हैं लेकिन उस काम को पूरा करना ज़रूरी है इस महीने अमावस्या 31 जुलाई को ही है 31 जुलाई से पहले पुजा करनी ही होगी इस पूजा का खत्मोना बहुत ज़रूरी है गोपी तुम कुछ देर के लिए बाहर जाओ गोपी इस अपने हाथ में रखना आरती तुम मेरे पास आओ इस अपने पास रखो आरे इस अपने है अपने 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 कर आप तो प्रफिक कर देंगे त्या हमें नहीं दून रहे हम धूनते हुए हैं अरे टाइम वेस्ट करने के लिए बोलता हूं सुमेनी देवी को कानून सिखाना अधर अरे वो सुमेनी देवी के प्रती हमारे जो इश्वास बढ़ता हम इसलिए अनके लिए वो इज़त थे रहेगी कि लोग आगें वैसे उन्होंने तुमसे क्या पूछा चलो सुमेनी देवी ने कुछ भला पुरा का क्या चुप चप यहां से निकलो तुमने एक बात पे धान दिया उस दिन जो दादी माने डेट बताई थी वही डेट यह बता रही है वो मेरी मरने की डेट है ना पागल ह क्या हम लोग तुझे मरने देंगे तेरे होते दुश्मन की ज़रूत है क्या हम भी नमार डाले वालतू की बाते करके डराओ मत चलो मुझे किस बात का डर है लेकिन तुमारे चेहरे पर टेंशन तु दिख रहा है यह डर थोड़ी गई थी घबरा गई थी है न अर्थी यह पानी रूम में रख दू तेरे नहीं मुझे दे दू तुम बहुत बड़ी डॉक्टर बनने वाली हो ऐसे उन्नी भाई ने मुझे लेकिन भगवान है ही नहीं यह हम लोग ऐसे कैसे बोल सकते हैं इसलिए तो तुमें सपने आते हैं मेरी सारी बाते तुम छुपकर सुनती हो औरे मैं सोने जा रही हो आप भी जा गुड़ नाइट अरे तुम तो बुरा मान गई मैंने मजा किया था बेटी तु सुन्दरी तुम्हें भी गुड़ नाइट बेटा मैं भी तुम्हारे साथ तुम्हारे कमरे में सो जाओ नई मा आप सो जाओ मैं सो जाओंगी कितने तेज हवा चल रही है लगता है बारिश होने वाली है क्या हवा चल दी क्या महकारी है कर दो! हुआ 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 है है मेरी तकदीर में है लिख़ा तेरी आदे वो पार आदे मिलने की वेह गणा तो ही तो ही तो है मेरी का आव्रन सुनो आर्दी, तुम मुझे जानती हो, मेरा नाम है गंगा, क्या तुम मेरे साथ आओगी, ना भी आओगी तो भी मैं तुम्हे अपने साथ ले कर जाओगी तुम आने से पहले फोन भी करते ना तो मुझे यकीन नहीं होता तुम आ रहे हो, रहसे आस्ट्रेलिया में बिजनस करके लगता है, तुम बहुत बड़े हो गए हो, हाँ, बैटो, काहेगा बड़ा यार, कल ही आयाओ, कुछ भी कहो, अपने गाओं लोटने में अलगी शांती मिलती है, बहुत दिन होगे इस रास्ते से गुजरे होए, माया की अंतिम क्रिया करम के दिन आया था, बीस साल गुजर चुके हैं न, साल तो देखते देखते गुजर जाते हैं, हाँ, और बताओ, आज कल तुमारा क्या चल रहा है, गाओं का सरपंच बनकर मज़ा आ रहा ह देखो, हमारे गाओं की खेती के बारे में तुमें शायद पता नहीं है, जो किसान पहले मिट्टी से प्रेम करते थे न, वो आज आत्मत्या कर रहे हैं, ऐसा है, तो जमीन मुझे देदो, मैं खेती करके दिखाता हूँ, उपर वाला है न, उसी को वो चीज देता है, जिसे उसकी कदर नहीं होती, इसका चेहरा तो देखो, पेट देखके लगता नहीं कभी कोईता पकड़ा होगा, हाँ, वैसे, मैं तुम्हारे पास किसी और काम से आया था, किस काम से, ये तो शायद तुम्हें पता होगा, देड़ से ही सही, लेकिन मैंने नया रिष्टा जोड़ पर यहां रहने की कोई व्यवस्था नहीं है, फिर सोचते सोचते मुझे याद आया कि तुम तो यहीं पर रहते हो, मानेकपुर में जब इतनी जगह पड़ी हुई है, तो उसे परिशान होने की क्या ज़रूरत है, ठीक का तुम्हें, बलराम, याओ, मैं हैसी की बात कर रह लेकिन दिल का बहुत ही अच्छा है, इंस्पेक्टर बलराम, यहां पर बहुत सारे कम्रे खाली पड़े हुए है, उसकी चिंता आप मत कीजिए सर, बस कुछी दिनों के लिए मैं रहने वाला हूँ, सच कह रहा हूँ, कुछी दिनों के लिए, हाँ, वो क्या है कि कुछी द मुझे मत बतातों, देखो, अगर इस पेड़ी को पर धूप ही नहीं पड़ेगी, तो इसे पानी देनी की जरूद भी तो नहीं पड़ेगी ना, अरे वाँ, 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 क्रिशी का आइबॉर्ड लेनी वाला आदमी तो यहां पर मौजूद है, सुनो, भोला, का अब ही घर आने के लिए मंदिर से निकली होगी, मंदिर से, लेकिन तुम बे तो कहा था कि उसे इन चीज़ों पर यकीन नहीं है, पहले था, पर आज से उसने अपना इरादा बदल लिया, बड़ी जल्दी बदल गी, बड़ी बड़ी बाते सुनने लाइक है इनकी, जिस च लेकिन पैसा ज्यादा लग गया, वो क्या है आपने जितने पैसे दीते वो सब खतम हो गए, खाने के लिए पैसे होना हो लेकिन पीने के लिए तो चाहिए ना, शराफ तो मिल गई, सोडा, अरे ये सब क्या है, लोंगी है या गोडाउन, अरे सब कुछ अंदर ही रखावा कर सकते हैं, अरे कुछ में चड़ो, हम इस आदमी के सरी अपने काम को और भी आसन कर सकते हैं, यही तो मैं भी कह रहा था, लगता है यह लोग शुरू हो गए, अरे बास अजी गुड मॉनिंग, अरे और सब लोग यहां क्या कर रहे हो, हां, अरे सर यह तो हमारा ही घर है, स हम लोगों ने देख लिया था, यही तो लाए थे आप, एक बीर बोटल और एक ब्रांडी बोटल, सही कहा ना, और क्या हो सकता, बीर के साथ ब्रांडी भी इसने और किया तब ही मुझे शक हो गया था, मैं इससे कहा था कि सर जी रुके होंगे, क्योंकि यह तो बेसी पीता मैं दवा के हिसाब से पीता हुगा, और यह दो दिन से मैंने दवा नहीं ली तो अरे यहीं बैटना, बैटो, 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 सर आप ही बैटी है, बैटी है, सर आप एक बाद जानते हैं क्या, हमारे गाउं में इंस्पेक्टर को प्रधान मंत्री की तरह इज़त दी जात अच्छी बात है, सुनो, मेरा क्लास को पीओ ना, जा तू लेकरा, देख कैसे पी रही है, उफ, अहा, यह अच्छी बात है कि तुम पीते नहीं हो, वेज हो ना, यह लोन वेज है, जब पैसे नहीं होते तब यह लोन लेता है, और लोन लेकर पीता है, आप समझ गया ना, मुझे गुडगदी होती है, अरे, कितना पी रहा है, आप चाह बीरू को बलाओ, या धीरू को बलाओ, जा चाह जीस को बलाओ, और क्या, और क्या, ड़के मारे कम्रे में पिशाब करने माले को, वीरू नहीं कहेंगो, तो क्या कहेंगे, ए, तim लोग, चुप रहो च्प ज वे वे पिशाप का यह किया था आज कोई भी दिन हो कोई भी वक्त हो मैं अकेले जा सकता हूं और इसकी वजय पता है क्या है इस्पेक्टर बल्राम के साथ रहने वालों माँ एक दम सही बोल रहा है तू तरटी आपको पता है क्या जिस तरह उसाकाष यंगवाली चुड़ल को चिता में रख माया थाना हुँ उस प्रधान तंतीर के काम को मैं दौडा राहं को इवा वीज है कुण खूड़ को की पैसी पानी की पैसी जवानी की पैसी आसमान की भूत आके हम पिछले बीस सालों से यह कमरा किसी को नहीं दिया गया जो खून की प्यासी भूत है उसका कमरा है अगर यह आपके साथ में रहेंगे तो यह आपको भी गंदा कर देंगे और अगर कोई भूत मांगे तो कहना देख मैं तुझे बिल्कुल नहीं दे सकता है ठीक है तो हम चलते हैं चलो है अभी तुम आप पीना चली चल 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 ज्यादा हो जाएगा सर यह हमें दे दो ना हमारा भी काम हो जाएगा थैंकि लेगों सर्वत माशूम है अरे क्यूं उतनी जाद चड़ा लेता है अरे देखें मैं माशूम शोडी सी जूपी कि बड़ाम, कि बड़ाम अरे, कुर्शी कोनी लारा है स्टाप इट इतना डर होना शाहिए क्या हवा अरिये मस्ट अरे, हवा का से अरिये कोन मुझे डरान दी की कोश्षीश कर रहा है इमद है तो सवर्याजा अवे, कोन है वे? सामलेया इसे बोलते है, इंस्पेक्टर का डर अरे, जड़ेगान ने तो जेल में गाल दूंगा अंधिरा, यहां पे लाइट क्योंने लाइट तो जलानी पड़ेगी लाइट का बटन मेरे बेट में खोन सोरा है अच्छा शाटकाट रस्ता पगड़के यहां के मेरे बेट में सोरा है ए वावा उड़ेगा मचाव मेरा पेर मेरा पेर अट्वरेगा मेरा पेर पेट्वरेगा अरेयर वेँ पगवाएट अरे पूरेटू पर दो रे दरो ! पर आपैलो ! हरे भर पार ! प ответ uni वे समें! पो अरय को अरय को अरय को अर्बार ! उन्देल का रसिया ज्रीमों... बद़ा को अर्डills कता हु पार। पर दर्द में पर का दर्द कम नहीं हो रहा है कहा फस गया मैं यह को ली बिल्ली मुझे तरा रहे हैं यह बिल्ली भी भूतों में शामिल हो सकती है यहां से निकलना ही सही है इतने भड़े घर का इतना चोटा सा दर्वादा परेशान हो गया बचा लो मुझे भगवान बचाले ले बढ़ाम सब को क्या हो गया मेरा पैर तोड़ धिया क्या तो आप समाट लग रहे थे ज्यादा बातें मत कर कल बुरा हाल हो गया मेरा तुने चो कहा था ना वहीं सच न ठीक सबस्कार भी से भूत रहते हैं तू आपने सच्व में उसको देखा यहां आप के लिए ऊट ने किसे ओपर पर चिला कि और यह बन्र माद कि उसकी लिए शुक्रिया अगने को सम्झाल मांफ कर दो मैं जा रहा हूं पर इतनी जल्दी क्या एंगा पाउं काट लिया कून की प्यासी चुड़ा ले जरूर आपने कोई बुरा सपना देखा होगा फाल तुके बाते करना बंग कीजिए अरे चुप हो जाईए अरे मुझे ही पता है मैंने अपनी जान कैसे बचाई अरे घर में भूद रहता है भाई कुछ दिनों से ऐसी घटना बंद हो जाएंगे अरे ये सपने नहीं हकीकत है मैं आपको सच में कह रहा हूं या भूत है आप एरी बात का यकीन करो पता नहीं आपको कैसे संजाओ अरे अगर इतना बहादूर और दमदार पुलिस ओफिसर डरने लग जाएगा तो हमारा क्या होगा पता है कल रात को भी पत्मा आप ये बारे में बात कर रही थी अच्छा जी ये पहली बार जिन्दगी में किसी मद को देख के साहरे की बात कर रही है आपके डोले शोले पे मर्मिटी चोड़ना मत कान में क्या खुसुर पुसुर हो रही है ये यह रहता तो मुझे दूपाइक पीने को मिल जात तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे लेकिन तुम्हें यहां रहना पड़ेगा मतलब आपका यह कहना है कि मैं यहां रुख जाओ है ना अरे सिर्फ पदमा ही नहीं सुन्दरी भी चाहती है अच्छा एक तीर में तो निशान तो मेरा जाना कैंसल हो गया है बैग अंदर रख दे दोनों भी ना मिले बस वो सुन्दरी मिल जाए तो मज़ा आ जाए सुन्दरी तेरे लिए में अरे तुम फिर ख़़ी हो गई दिखली आशे अरे बापरे जान ले लेगी यह बिल्ली मेरी अरे बापरे यह चूप रहे आप इतने जल्दी आ गई मेरे पैर का इलाज करने के अभी तो पैर में थोड़ा दर्द है अंदर जाके पैन चेंज करके आता हूँ आप यही रुकिए मैं लुंगी पैन के आता हूँ लगता है कम सुनाई देता है अरे सुन अब क्या हुआ दादी मा अगले हफते तेरा प्रमोशन हो जाएगा मदाक अच्छा है और उसी हफत जॉइनिंग भी हो जाएगी लिख कर रख लो लगता है जोतीज भी जानती हो अच्छी बात है इस काउशल्य मा को भविश्यवानी आकाश्वानी सब कुछ आता है अरे प्रमोशन के लिए तो यहां भटक रहा हो दादी मा पर पता नहीं प्रमोशन कब मिलेगा वो क्या है कि थोड़ा रिकॉर्ड खराब है ना मेरा प्रमोशन में प्रोब्लम होता है इसे मैंने जो बोला है वो जरूर सच होगा देख लेना अच्छा अगर यह सच होगा तो पार्ट ही दोंगा मैं आपको रुको मैं अभी आता हूँ दादी मा भले ही मजाग कर रही थी लेकिन सुनने में अच्छा लग रहा था अरे यह क्या पुराने जमाने का स्विच लगा कर रखा है जब देखो तब बिजली चली जाती है यहाँ बिजली हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता मगर दो सुन्दर औरते तो है अच्छा ने तो परेशान करके रखा है अरे आ रहा हूं ना कपड़े चेंज कर रहा हूं क्या हुआ दादी मा और क्यों चिला रही हो क्या बात है उन्नी क्रिस्ट्रन निकाप के पैर में दर्ध है अरे उसी के लिए तो एक दादी मा आई थी वो कहा गई दूसरी कौन सी दादी मा अरे जिसके सर पर बहुत बड़ी बिंदी है वही दादी मा है और वो मैं हूँ आप बैठ चाहिए अरे चाने दू मुझे क्या करना है दादी देखो पैर में बहुत दर्ध हो रहा है आपक के लगता है कि आप इलाज कर दोगे उपर उपर अभी ठीक कर दोंगी पता नहीं यह काली बिल्ली मेरे पिछे क्यों पड़ी है आराब से दादी अरे कहां चली गई यह तो कुछ भी भविश्य नहीं दिखा रही है ऐसी बात है तो हमें पताईए ना उठागे रख देंगे अरे बेवकूफ तेरा मतलब था कि यह मेरे सवाल का जवाब नहीं दे रही है आपका यह मतलब था मुझे पता ही नहीं था तो पर भविश्य जानने के लिए अभी लगता है कोई रुकावट पैदा कर रहा है इसका मतलब यह हुआ कि इस घर में कोई दुरघटना होने वाली है जरूर इस घर में कोई बहुत शक्तिशाली दुष्ट आत्मा प्रवेश कर चुकी है कि बेटी आर्ती की भविश्य को देख रहा हूं तो एक रास्ता नजर आ रहा है लेकिन दशा और बुद्धी बहुत जादा खराब नजर आ रही है आर्ती के सर से दुरघटना तलने का समय है अभी नहीं तो बहुत खतरनाक दोष्ट लगने वाला है ए बगव बेटी का दोष अठाने के लिए हम कुछ भी करने के लिए तयार हैं तो फिर जल से जल 31 जुलाई से पहले अगर आप आर्ती की शादी करवा देंगे तो इस घर पर जो बुरी नजर है वो हट जाएगी लेकिन पंचाग में मैं देख रहा हूं कि 31 जुलाई को हम अवस्या ह शुब कारी के लिए ठीक नहीं है लेकिन महराज जी इस काम के लिए हमारे पास बहुत कम समय बचा है इस समय जो आत्मा हमें तकलीफ दे रही है वो आखरी दिनों में कुरूर हो जाएगी शादी रोकने की वो पूरी कोशिश करेगी इसके लिए हमें रिवाज बदलना ही पड़ेगा इसलिए आप एक काम कीजिए कोई अच्छा लड़का देखकर उसकी सगाई करवा दीजिए वो गोपी हमारी आरती बेटी से शादी करने के लिए कब से पीछे पड़ा है हम जब भी कहेंगे वो तो तो तयार है यह ठीक कह रहा है हम इसके बारे में पहले बात क अजय ऊजय वोग तो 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 अझाल से वोगा कि अजय घए इसक्र शबए़िएगा ड़का भावा कि फेस्कान संपत भले ही चेर्मेन है लेकिन मेरा बड़ा भाई है तो आगर ठीक से करना वरना बखेडा खड़ा हुआ ओके ठीक है सर चेर्मन सर कॉलेज की गेट पर आग रहे हैं चेर्मन को गाड़ी से उतर कर आने में वक्त तो लगेगा है कि अधार अधार वह उतरने की कोशिश कर रहें लेकिन उतर नहीं पार रहें ऐसाना काड़ी से उतरने में समय लगेगा सब्सक्राइब आल हेल्प यू सर अराव सर नहीं तो डोर उखाड़ा पड़ता क्या बात है दोली तुम पतली कैसे हो गए दाइटिंग पर हूं सर अच्छा ये बात है देखो इसे पूरा दोलक लग रहा है अब पता चला ना डोनेशन में ये लोग एक करोड़ दो करोड क्यों लेते हैं क् अरे सिर्फ डाइट करने से कुछ नहीं होता मेरी तरह जिम भी जाया करो तुम भागे वेल्कम सर इसे अन्ने पास ही रखो तैंक्यू कैसा चल रहा है कॉलेज बच्चे सब खुश है ना अब और भुश है असा सब लोगों को मार देते हैं तो क्या है सर प्रिंस्पल साब इनकी जोग की वज़े से लाश भी उठकर चलने लगती है तो बच्चे से पढ़ेंगे ना मंतरी मुथाया सहाब आ गया है क्या है उन्हें अच्छे से ट्रीट देना है इस बार हमारी सरकार 10 MBBS सीट सेंशन करने वाली है हां बेलकुल मैं हुना यहां का प्रिंसिपल यह है अगर दस मेडिकल सीट मिल गई तो दस करोण का फायदा होगा उस आदमी का बेटा तो यहीं बढ़ता है अरे बेटा लाड़ो यहां आ बेटा अरे तुम्हें देखे में कितने सालोगा खाना पिना ठीक से खाते हो ना मेरी कर्दन तो छोड़िये अगर यह मर जायका तो मं कि अगर में चैरमें साथ ज्यादा दूर चलने ही पाएंगे इसलिए आपका स्वागित करने के लिए उस्टेज पर बैठे मेरे लिए इतना काफी है 300 कलो की बॉड़ी लेकर मेरा इंजजार कर रहा है है नमस्कार नमस्ते अरे तेरे तेरे देश के मोड़ी गया भाड़ मे मुझे इतना कसके पकड़ने की क्या जरुए थी चेयर्में पिछले इलेक्शन वे पचास लग दिया थे यादे ना ऐसा है क्या नहीं देना इसलिए मुझे ऐसे जकड़ के पकड़ा अरे यह तो प्यार से पकड़ा हट्ट्या टूट जाती तो आप बैठी है अरे जरा तुम सबालो सैर मैं यहां का प्रोफेसर हूँ एनाटोमी भागा अच्छा और क्या चल रहा है एनाटामी मतलब क्या होता है रहा है तुम भी मेरे जैसे हो अरे कहां गई चाहर परसन नहीं लग रहा है सर आप ट्राय कीजिए ना इसने लगा तो नहीं लगा तो म यह कोई धरमशाला नहीं है टाइम की वैल्यू नहीं है तो चेहर परसन की कुरसी छोड़ दो आज के प्रात्थना की शुरुवात रमया करेगी चलो आर्थी अरे ठीक है ना थोड़ा बहुत लिट चलता है नमस्ते हमारे कॉलेज का यह आठवा साल है उसी उपलक्ष में इस कारिक्रम का आयोजन किया गया है और अब यहां प्रार्थना गाने आ रही है कुमारी रमया उनका स्वागत कीजिए हम को मन की शक्ति देना मन वी जय करे हम दूसरों की जय से पहले खुद को जय करे हम हम को मन की शक्ति दे हुआ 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 है हुआ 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 है पोला रो हुआ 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 पूरे व्यूट अन्यवु दूसरों की अक्षे से त्यारी जिए लेकिन इसने पूरा हुआ खराब कर दिया यह अचलाइऄ से क्या हो गया अरे जाओ जाओ यहां से जाओ कितना अच्छा गाति थी अच्छानक पता नहीं क्या होगी अरे यह कौन सी भाषा थी भाषा चाहे जो भी हो लेकिन वह भाषा हम यहां नहीं सिखाते हैं मैंसे यह कौन सी भाषा है वेदी भाषा होती है वाषा को हम यहां पर नहीं सिखाते हैं वह क्या है कि मंत्री जी को दो नंबर जाना है इसका पेट खराब हो गया है आने के बाद कारिक्रम शुरू करेंगे मुझे दो नंबर के लिए नहीं जाना है एक और फंक्षन है उसे कि इस तरह की प्रार्थना सुनी है और आपकी तरह मैं भी खुश हूं और इसी खुशी को बाटने के लिए हम लोग के काट लेते हैं ठीक है लो पकड़ो तो हम काट सकते हैं विल्कुल काट यह पर मेरा नाम नहीं लिखा है पर कोई बात नहीं काट देता हूं जलो केक तो की अअ जयाओ लार इसुशी नहीं का लाग्ड़ो थाद्या उता है जसे दोगना है वाज हम बाल के लिल्कुल कि लेकी बाल करेव कि लिल्कुल कि वार है कि अद्टुल यह सब क्या हो रहा है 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 यह सब मुझे मिलकर मारना जाते हो यह क्या कर रहा है यह सब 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 क्या कर रहा ह तुम यहा के लिए क्यों बैठी हो गयते हैं तुम यहा के लिए क्यों बैठी हो प्रिंसिपल तो पादल ही हो गयते हैं कोरिडोर से वो नीचे कूद गये सब लोग उन्हें होस्पिटल लेके गये हैं तुम कुछ बोल क्यों नहीं रही हो उस दिन जो लैब में हाद्सा हुआ और आज जो हाद्सा हुआ उसमें कुछ तो संबंद है कैसा संबंद उस दिन तो सब मेरा बहुत मजाक उड़ा रहे थे सही का आरती है तुम इतनी बदली-बदली सी क्यों लग रही हो चलो चलो क्या बात है घर में किसी से जगड़ा हुआ है क्या या फिर मुझ से नाराज हो मैं किसी से नाराज मेहीं अच्छ तुम्हें पता है उन्नी अंगल मेरे घर आय थे और पिता जी से हमारी शादी के ब पकड़ लिए उन्होंने किस कि शादी हमारी शादी और तुमने भी तो कहा है हमें एक दूसरे के साथ जिंदगी बितानी है मेरी शादी तै करने वाले तुम होते कौन हो मुझसे शादी करने का फैसला तुमने अकेलि ले लिया क्या ये ठीक है? आरती? क्या यह ठीक है बताओ, मुझे ऐसे बुलाने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं है, मैं कौन तुम चानते हो, जानते हो क्या उन्हीं अंकल है क्या, हां अंदर है, ओके अरे, गोपी, आओ बैठो, यह अचानक कैसे आना हुआ, अंकल, मैंने सोचा आप से मिलके सामने बैठके बात करो, हम, शादी के बारे में, उस बारे में तौम पहले ही बात कर चुके हैं, क्या हुआ, टेंशन में हो, ऐसा कुछ नहीं है अंकल, आपने बताया कि आरती का कुछ ठीक नहीं लगा, कॉलेज में क्या हुआ, पिछली बार जो हादसा लैब में हुआ था, वही आज कॉलेज में भी हुआ, मुझे एक डाउट है, इस हादसे से कही न कहीं आरती का कुछ संबन्ध है, दर असल बात यह है, जब मैंने उससे शादी की बात की, तो उसने इधवधर की बाते करके, शादी करने से ही इंकार कर दी अंकल, तुम दोनों की शादी के बाद, आरती का बुरा वक्त खत्म हो जाएगा, तांतरिक जी ने कहा है, और 31 जुलाई तक उसका बुरा वक्त चलेगा, यह भी बताया था, और इसलिए हम चाहते थे कि सगाई जित अभी अभी बाहर गही है, उसकी सहली के पास कुछ काम था, मैं कबसे उसे फोन लगा रहा हूं, लेकिन लग नहीं रहा है, सारे लड़के यहां मौजूद है, मेरे लिए तो यह बहुत ही खुशी का दिन है, यह लो अपना मूँ मीठा कर लो, आप भी ले लो, आज क्या ख प्रब्राशन को कोछो हाँ, ब्लाए ना उन्हें, क्या कहा बभविष्य बताने ओर दादि के लिए बुलाई ना उन्हेंच्णाल का तया जूक्षा पनी बतानने वाले दादी के लिए, मुझे सेसा मुझे ताधरो अ क। ही प्रामोशन मिलिए उन्हों ने कहा ता वही है वो काफी बुजूर्ग है और जुकर चलती है वही है माधिवे बड़ी से बिंदी उसने गादा तुम बरबाद हो जाओगे सर्जी सुनो वह एक भूत है भूत है भूत है वह भूत है उस भूत को हम लोगा ने भी देखा है हां उन्होंने आर्थी को देखकर बताया कि 31 जुलाई आम उश्या की रात को साड़ी ग्यारा बुजी वह मर जाएगी यह तुम लोग क्या बोल रहे हो जी वो जो बोल रहा है वह सच है उसने बोला प्रोमोशन मिलेगा तो मिल गया उसकी बाद को सीरिसली लेना चाहिए यह भगवाल यहां पर ऐसे कौन बैठा है अहां अरे आरती तू तो अपने सहली से मिलने गई थी ना तो यहां पर आकर क्यों बैठी है और सुनतो वहां गोपी और उसके दोस्त तुम्हें ढून रहे हैं वैसे बैठी जब तुम उस प्रधान तांतरिक के घर गई थी तब वहां किसी देवी ने तुम्हें देखकर है यह कहा था कि 21 को तुम्हारे मौत हो जाएगी खे क्या मैं तो पहले भी मर चुकी हूँ इसलिए मुझे मरने से डर नहीं लगता हूँ तुम्हारे हर परेशानी दूर हो जाएगी और शादि के बाद तो सारी मुसीबतों का हल हो जाएगा अरे यही बाद तो प्रधान त अंत्रिक ने कहीं थी नहीं कि मालिक अंदर है क्या हां मालिक अंदर है लोड उतारने के बाद हम लोग जाएंगे इतनी रात को आप यहां अरे भले ही मैं आने में लेट हो गया पर तुम तो काम कर रहे हो ना बैट जा मैं दो फैर को भी आया था लेकिन तुम यहां नहीं थे वैसे बेटी की शादी तैय कर दी हां सर थोड़ी जल्दबाजी करनी पड़ रही है इसलिए बीजी रहता हूं न ठीक है सर आपको बता दूंगा ओके तुम्हें निकलता हूं अच्छा तो भूलना नि जो काया वो कर देना ओके ना इस यह सब हम लोग खाली करवा देंगे पैसे सुबा आके ले लेंगे अभी हम लोग जाते हैं तीक है तीक है मैं भी जा रहा हूं तीक है कर नचने कर लोग हैं को कि अिलाइट कि अजयू आफै diz 10 एपा एफट्व है यो कि मीम्ति एंग एफ सब्सकति हमें एफ एफ एण एए एप एप नह कुअ एए एप एफ पर कितनी जल्दी हो चे कि आजओ जाओ कर दिए अगाल की आ जाओ लो अंकल क्या हुआ हलो गोपी तुम कहा हूं निदी जल्दी हो से कि आपिस हाऊ जाओ रूंका दर्वाजा ओपिन रही हो रहा यहां कुछ प्रॉबले में लगता है जितनी जल्दी हो सक्या आजा अंकल क्या हुआ सब्सक्राइब प्ज़ री एक एकाम आपक जो है ने मिठेया है एक रिया है उन्हार खुछ आपकाम भी नहीं है हुआ बराएद ऐसे नहींग आपके अपकेश्ट आपकेश्ट कामरे मुट्बर देकिक को सबस्जा लाइए अपंकल! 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 झाल को पर्यादिते के लुब स्वादिए। हुआ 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 है हुआ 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 हु आर्थी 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 कि अपल जो है जो मैं आस्पिटल बात कर रहा हूं उनने गरिश्न की मौथ हो चुकी है इस आजसे को अर्थी बरताष्ट कर पाएगी इस आजसे को अर्थी बरताष्ट कर अर्थी बरताष्ट कर पाएगी आर्थी बेटा, हे बगवार, हे बगवार? आर्थी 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 आर्थ अज़ी तना मुझे भी चला कर छिया था ना? एक बून पानी के लिए घड़ा चला था डड़ गय थी मैं उसे तेन आप डिया था? ज़े था ज़िए था? अजप बे चिता पी जल रहे थे तो म साप घड़े रहे की तालिया बचा-बचा के हच रहे थे थे ना? कि अटन्य के ड canon अट था था कि अटन्य कर फिर विक इस Кто भी कि एक हम कि अटन्य कुछें अब फुड शूंग strong वेशय पर जिसने प्यार जदाया था, उस भले इंसान को भी तुम लोगोने फांसी पे लड़का कर मार डाला दाओ और किस-को माना चाहते हो, बताओ! बताओ किस को माना चाहते हो, बताओ! तुझे इस परिवार के लगकी से ठादी का लिए ना? परिवार के लिए अच्छी का लिए ना? बेरी चितना जलात करी आंपे फुषी से रहना जाते हो ना? बताओ, पर दॉटी के लोगोने! छोड़ो उसा! तू तो मुझे हाती मत लगा, आने तरी बेडी बोलना! आने तरी बेडी बोलना! भूल देनी बेडी दोवे गोपी कृष्णन उसके साथ लाइबरेरी में ही है ना जी वही है है जिर देनी ऊसके साठाइ ले ऐस दिर ट intentring गर घष्णन कि इस यूं agedो इसरा में प्रैंडी आस्टेमर्य कोप रोर्प में अशनिट शिर्भा बुड खेति वियोर्पी इसका मतलब यह कोई भी प्रेष्प्स खरन कर के कहीं और कभी भी ください बढ़ लिया मैंने सही कहा था ना इसे एक तरह का रियक्शन कह सकते हैं ऐसे ही कुछ साइंटिफिक नीम इस किताब में लिखे होंगे अगर तुमने बढ़ा है तो ऐसा ही लिखा है ना इसमें हां लिखा है कई सालों पहले बड़े-बड़े तांत्रिक महायांत्रिक भूत- इस दुष्ट आत्मा का भी कुछ उद्देश्य होगा यह सब बड़ी आसानी से हो जाएगा ऐसा मुझे नहीं लगता भले उससे मेरी शादी ना हो मैं उसके साथ अपनी जिंदगी खुशी से ना भीता पाऊं लेकिन मुझे अपनी पहले वाली आर्ती चाहिए अगर यह पहले हो जाता तो कोई रास्ता मिल सकता था अलोग एक सुक ना मिलने की बात तक तो ठीक है लेकिन अब वो वक्त गुजर चुका है अब तक हम लोग कोई से हसी मजाग समझ रहे थे लेकिन इतने बड़ी परिशानी होगी नहीं सोचा था देवी अगर आप चाहेंगी तो इस मुसीवत से हमें निकाल लेंगी आर्ती वहां पे जिंदा लाश की तरह पड़ी है मैं जानती हूं मेरे पिता जी महापूर तांत्रिका उस परिव के बारे में जब हम प्रधान तांत्रिके घरगे महाइक दादी माने कहा कि आमावस्या की रात 31 जुलाई को आर्ती की मौत हो जाएगी वह वह आमावस्या हाज ही है जानती हूं तुम जिससे मिल वो चाहे कोई भी हो या कॉलेज में जूबी हाथसा हुआ वो सब कुछ इस दुष्ट आत्मा का ही काम है उस परिवार के उन्नी कृष्णन को जला कर बली चड़ा कर बदला लेने का आकाश गंगा का एक बहुत बड़ा संकल्प था जो अंदर ही अंदर बुरी तरह से जल रही थी और उसने उन्नी कृष्णन को मार कर अपना बदला भी ले लिया मेरे पिताजी के एक शिश्य आनंदन त्रिवेदी से मिलने के लिए मैंने किसी को भीजा है वो मुझे कभी-कभी चुड़ैल कहकर भी बुलाते हैं वो आएंगी या नहीं ये मैं नहीं जानती हूं फिर भी तुम लोग किसी भी तरह समझा बुझा कर आर्थी को यहालान की के लिए तुम जो कह रही हूं वो सब ठीक है लेकिन मैं इस तरह के गलत मंतरों का जाप नहीं करता हूं मैं जानती हूं मेरे पिताजी के शिश्य भी धर्म कर्म का ही काम करेंगे ये बात मैं अची तरह सी जानती हूं लेकिन इस तरह से दुष्ट आत्माओं का विनाश कर पाएंगे क्या? पता नहीं, पर मुझे विश्वास से ऐसा हो सकता है, लेकिन मुझे डर है कि कहीं जादा परेशानी ना हो. मुझे इस बात का कोई डर नहीं, प्रधान तांतरिक की बेटी हूँ. इसलिए तो तुम्हारे बुलाते ही मैं चलाया, सिर्फ इतना ही नहीं, लगता है मेरे गुरू की आत्मा मुझे आदेश्ट दे रही है, कि मानिकपुर की लड़की को किसी भी तरह बचाना होगा. अगर ऐसा है, तो आपको मेरे साथ रहना होगा. किसी भी वेदा में, किसी भी अनुष्ठान में, किसी भी उन निशद में, हम जो भी विधी करते हैं, उस से विप्रित इस दुष्ट आत्मा को मिटाने के लिए हमें वेद पाट और जाप करने होंगे. मैं समझ गया. मैं तुम्हारे साथ हूँ. तो फिर होम जाप के लिए आप तयार हो जाएए. मैंने आर्ती को लाने के लिए उने भीजा है. आने दो. लेकिन आज का दिन बहुत संभल कर रहने का दिन है. तो कि आज की रात हम अवस्या की रात है. जानती हूँ. आर्ती अभी कैसी है? अभी डरने वाले तो कोई बात में. हमें उसे देवी के आश्रम लेके जाना होगा. आज रात ही वो दुष्टात्मा को खतम करेंगी. नमस्ते. मेरा ना मित्रन है. देवी के घर से आया हूँ. आनंदन त्रिवेणी गुरु जी ने एक संदेश देने के लिए भेजा है. क्या बात है? बोल रहे थे, सौमेनी देवी के आश्रम में इस घर की लड़की पर से आत्मा हटाने का इंतजाम कर रहे हैं. जब तक वहाँ पुझा चलेगी, तब तक इस घर के काली मंदिर में दिया नहीं बुझना चाहिए. आपको इस बात का ख्याल रखना है. मेरी बेटी को कोई तकलिफ तो नहीं होगी न? निश्चंत रहिए. त्रिवेणी जी जैसा बोलते हैं, वैसा ही होता है. आप पुझा की तैयारियां कीचे. मैं चलता हूँ. सुनो, तुम दर्वाजा खोल कर दिया चलाने की तैयारी करो. जाओ जल्दी. बेटा, इस परिवार को बेखरने से बच्छा लो तो. अंटिया प्रोय, सब ठीक हो जाएगा. बस हिम्मत रखिए. सुनो, जाँ आर्ती को लेके हां. क्योंकि हमें आश्रम में जल्दी पहुंचना है. आप चलो. मैं ही वो बचा हूँ, जिसके मज़े से मेरे पिताजी ने अपनी जान गवा दी. मैं एक बापी हूँ. मुझे क्या हो गया है गोपी? तुम तो बता दो. सब ठीक हो जाएगा. तुम परिशान मत हो. तुम मुझे दिला से दे रहे हो, गोपी. लेकिन जो भी कोई मुझे देखता है, वो मुझे से डर रहा है. गोपी, चाहे मुझे कोई भी छोड़कर चला जाए, लेकिन तुम मत जानो, गोपी. कभी नहीं जाओगा. तुम नही करकर कहीं नहीं जाओगा. सेच में? रच कहना हूँ, मैं तुम्हारे साथ हूँ. आविशा तुम्हारे साथ हूँ. हमें वो देवी के आश्रम में जाना है. मैं तुम्हें लेने के लिए आया हूँ. वहां जाने के बाद? थोड़ी बहुत पूजा पाठों की बस. जाओँगे? मुझे नहीं जाना! क्यों नहीं जाना है? इसके अलावा हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, आर्थी. betा कौँ रास्ता. बुल ना! आर्थी. तु नहीं चला जा. मैं उनके पास तुम्हें लें के ही जाओगा, उन्से मैने बाता किया है. क्या बोला तुने? क्या बोला तुने? मैं तुम्हाँ से माँ दूगी माइ दुना तुम्हे अजी तू अजी तू मैं सुजे आज सुछु सुछु अज़ा अज़ा सुछु आट ढवाणी हो से! थोड़ दढ़ दढ़ा! ठाड़ा! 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 ठाणी को दढ़ा! ठाड़ा! ठाड़ा! अबागवान कैसी तरह? मेरे बच्ची को बस ठही कर दे. किसी को बताए बिना लकड़ी का दिया जलाकर इस तरह अखंड यग्य का अनुभव आपके लिए नया है यहां के लोगों को सात्वें यग्य करने की सुभिधाय नहीं है न सुमनी देवी के अखंड यग्य में तो जादा तर बुरी आत्माए आसपास भटकती रहती हैं ये तो तुम्हें भी पता है चरण की पूजा करना अंग के दर्शन करके अभिशेक करना यहां के मूर्ती को बक्रे का खून और देशी शराब पिलाकर पूजा करना आम बात है लेकिन चिन में है इस भैरब की शक्ती से कई गुणा जादा शक्ति शाली वह काली देवी से वह खून की प्यासी चुड़ेल नहीं बच पाएगी जो भी ओ अच्छा हो यही प्राटना है यहां पर रख तो जो प्राटना यहीं वे प्राटमप्रि मीच से ओढ़ अच्छा यहें यहर्शका बचतिम प्राटना से वेच करम मीच्ते प्राटन गण उकरी टेका दंखे आफ मेरा यहां प्राटना प्राटना बाना फम chapters thebury आती। आती। सेखेट। आती। सबस्याсь सबस्याद। सुचिया। सबस्यारू नाती। इच भी डिनालाइँ चुटब दिनाल को कि और रिंचरा टूटुरी अथ को जांधा मैं भी देख लूगी उससे, बुलाओ तुपारी देवी को, बुलाओ आर्थी, हमें अंदर चलना हैं, आर्थी अंदर चलो मैं कह रही हूं न, बुलो, जा बुलो अच्छा तो ये है, और दस दिगा, वहां क्या खड़िये हां मानिकपर परिवार में दाखिर होने वाली वेश्या है तू, गंगा, है न? हाँ, मैं ही हूँ अच्छा बुलो अच्छा बुलो अच्छा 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 अम्यामगंदा भेरवा आज हमावास्या है और तु मुझे मिठानी का सोची है तु मुझे मेरी शक्तियों का अंताजा नहीं है ही वो देख तुम एक चुडएल आत्मा हो गंगा तुम इस मासूम बच्ची के शरीर से जाओगी की नहीं नहीं जाओगी बिल्कुल नहीं जाओगी मुझे यहां से कुछ लोगों को लेकर जाना है उस परिवार की आखरी वारिश उन्निक कृष्णन को भी तुम अपने साथ ले गई जिससे मुझे सिंदर जलाया था उसकी साथ मुझे और क्या करना चाहिए हां तुझे इस शरीर को छोड़ना ही होगा तुम्हें आर्थी को छोड़ना पड़ेगा बिना कोई हानी पहुंचा है इसे तो मैं लेकर ही जाओगी तु चली जाए यहां से नहीं जाओग देखो मैं एक बार फिर तुमसे पूछ रहा हूँ वरना तुम्हें मिटाने वाले इस अखंड पाठ का मैं गवाह बन जाओंगा तुम्हार्ती के शरीर को छोड़कर जाओगी की नहीं मैंने कहा ना मैं यहां से नहीं जाओगी स्वाम्यनी इस दुष्ट आत्मा से बात करके कोई फायदा नहीं अब तो जो भैर्व की इच्छाव स्वाम्यन्स नहीं नोचे खोच्छाना दोचा नहीं जाओ नाँ जाओ झाओँ जाओँ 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 मे जाओँगे कि यह पुनर जनम की तरह लग रहा है इस बच्ची के पुर्वजों ने जरूर कोई पुर्णी किया होगा जो बुरी आत्मा इसका शरीर से चली गई अब वो बुरी आत्मा आर्थी को कभी परेशान नहीं करेगी आप लोग इसे ले जा सकते हैं आर्थी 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 चलो इस बच्ची को इस आश्रम से जल्दी से ले जाओ इस जल्दी करो यहां से जल्दी निकलना है अब डलने की कोई वाल निहीं है चलो ये लिए एक बेरो इचे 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 आप आप तुमत अपने आवाद सुनी इचे क्डाओ आई टो अग़ा उन्हान धाजा अगर अगंए गवांगो आगवार और उन्हानों अगार में अगवार ंगवार जीमा अगार दून्हात। झाल झाल करदिर दो झाफ